Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो में हम बात करेंगे कर्मचारी चयन आयोग एसएससी के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें 7500 पदों के लिए अलग अलग जो पोस्ट हैं उनके लिए आवेदन पत्र एप्लीकेशन फॉर्म जो हैं वो आमंत्रित किए गए हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कुल 7500 पदों के लिए जो आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं वो 3 अप्रैल 2024 से भरने प्रारंभ हो चुके हैं। आप इनको ऑनलाइन जो सबमिट हैं वो 3 अप्रैल 2023 से लेके 3 मई 2023 के बीच में करवा सकते हैं। तो आवेदन पत्र आमंत्रित प्रारंभ हो चुके हैं। अगर आप ग्रेजुएट हैं या जो आपका ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर होता है उसमें अगर आप अभी एग्जाम देने वाले हैं तो भी आप इन पदों के लिए आवेदन पत्र जो है वो भर सकते हैं। अब देखिए इसका जो एग्जाम है वो एग्जाम दो पार्ट में होगा। टीयर वन जो आपका जुलाई 2023 में होने की संभावना है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, इसमें 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। तो जो फर्स्ट एग्जाम आपका होगा टीयर वन का वो जुलाई 2023 में होगा और फिर उसको जो आप क्लियर कर लोगे तो उसके बाद में टीयर टू का एग्जाम होगा और उसकी जो डेट है वो बाद में बताई जाएगी। इसके बाद में अगर हम इसमें एज लिमिट की बात करें तो अलग अलग पदों के लिए अलग अलग एज लिमिट है, आयु सीमा है। सबसे पहले असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की अगर हम बात करें तो इन दोनों पदों के लिए आयु सीमा जो है वो 18 से 30 वर्ष के बीच में होनी चाहिए और इसमें जो सैलरी है वो पे लेवल 8 के हिसाब से दी जाएगी, सैतालीस हजार छह सौ से एक लाख इक्यावन हजार सौ रुपए के बीच में पे लेवल रहेगा। फिर पे लेवल सेवन जो है उसमें सैलरी आपकी चौवालीस हजार नौ सौ रुपए से लेके एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपए रहेगी। और इसमें जो पोस्ट हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर हैं, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर अलग अलग डिपार्टमेंट के हिसाब से हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो एज लिमिट है इनको ग्रुप बी में इंक्लूड किया गया है। यहाँ पे फर्स्ट में असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जो सेंट्रल है उसमें वहां पे 20 से लेकर 30 वर्ष की आयु के बीच में होने चाहिए। यहाँ पे 18 से 30 के बीच में है, यहाँ पे भी 20 से 30, 20 से 30, 20 से 30, यहाँ पे 18 से 30 के बीच में। अलग अलग जो डिपार्टमेंट है वहां पे आयु में थोड़ा डिफरेंट रखा गया है।
ठीक है, फिर इन अलग अलग पदों के लिए आप आवेदन देख सकते हैं कि जो अधिकतम सीमा है वो लगभग सभी पदों के लिए 30 वर्ष है। ठीक है, कहीं कहीं पे 32 वर्ष भी हैं। तो यहाँ पे देखिए इन सभी पदों के लिए अधिकतम जो आयु सीमा है वो 30 है और न्यूनतम जो है वो 18 वर्ष है। कहीं कहीं पे अलग अलग डिपार्टमेंट में न्यूनतम जो आयु सीमा है वो 20 वर्ष भी है। फिर पे लेवल सिक्स की अगर हम बात करें, जिसमें आपकी सैलरी पैंतीस हजार चार सौ रुपये से एक लाख बारह हजार चार सौ रुपये के बीच में रहेगी। और इसमें जो पद हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर हैं, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट हैं, रिसर्च असिस्टेंट हैं, ये अलग अलग पद आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसमें जो सीमा है आयु की वो भी 18 से 30 वर्ष के बीच में है। और जो जूनियर STATISTICAL OFFICER हैं उसको ग्रुप बी में इंक्लूड किया गया है। और यहाँ पर जो आयु सीमा है वो कितनी है, 18 से लेके 32 वर्ष के बीच में है। और किन डिपार्टमेंट में ये वैकेंसी है, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट आपको अलग-अलग पदों के हिसाब से दे रखे हैं। पे लेवल फाइव की अगर हम बात करें तो इसमें ऑडिटर के लिए, अकाउंटेंट के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं, जिसमें आपकी जो सैलरी है वो उनतीस हजार दो सौ रुपये से लेके बानवे हजार तीन सौ रुपये के बीच में रहेगी। और इसमें जो आयु सीमा है आवेदन करने की वो 18 वर्ष से लेके सत्तीस वर्ष, सत्ताईस वर्ष तक के बीच में रहेगी और ग्रुप सी में इनको इंक्लूड किया गया है। फिर पे लेवल फोर की अगर हम बात करें, जिसमें सैलरी पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये से इक्यासी हजार सौ रुपये के बीच में रहेगी। और यहाँ पे जो पोस्टल असिस्टेंट होते हैं पोस्ट ऑफिस में, ठीक है, टैक्स असिस्टेंट हैं, सब इंस्पेक्टर हैं, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट साथ में आपको दे रखे हैं, वहां पे आप आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे जो आयु सीमा है वो भी 18 वर्ष से लेके 27 वर्ष के बीच में रहेगी। अब योग्यता की अगर हम बात करें इन पदों के लिए, उससे पहले अगर हम एज लिमिट देख लें तो जिन पदों के लिए आयु कितनी है 18 से लेके 27 वर्ष के बीच में है, तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2 अगस्त 1996 से लेके 1 अगस्त 2005 के बीच में होना चाहिए। जहां पे आयु की जो सीमा थी वो 20 वर्ष से लेके 30 वर्ष थी, वहां पे जो जन्म है 2 अगस्त तिरानवे से लेके 1 अगस्त 2023 के बीच में होना चाहिए। जहां पे आयु सीमा 18 से लेके 30 वर्ष हैं, वहां पे 2 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से लेके 1 अगस्त 2005 के बीच में, और 18 से लेके 32 वर्ष तक जहां पे एज लिमिट थी वहां पे आपका जो जन्म है वो 2 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे से लेके 1 अगस्त 2005 के बीच में होना चाहिए। फिर देखिए जो अलग-अलग कैटेगरी हैं उनमें अधिकतम आयु सीमा में छूट दी गई है। अगर आप एस सी एस टी वर्ग से आते हैं तो आपको अधिकतम आयु सीमा जो है उसमें 5 वर्ष की छूट दी जाएगी, मतलब जहां पे अधिकतम 30 वर्ष हैं तो 35 वर्ष तक की आयु के एस सी एस टी वर्ग के व्यक्ति भी आवेदन कर सकते हैं। ओबीसी में 3 वर्ष की छूट दी गई है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट जो सामान्य वर्ग से आते हैं उनको 10 वर्ष की छूट दी गई, मतलब अधिकतम अगर 30 हैं तो वो 40 वर्ष की आयु तक आवेदन फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। जो पीडब्ल्यूडी ओबीसी में है उनको 13 वर्ष की छूट दी गई है। पीडब्ल्यूडी जो एससी एसटी वर्ग से आते हैं उनको 15 वर्ष की छूट दी गई है। और जो भूतपूर्व सर्विसमैन हैं, ठीक है, सेवा में जो थे, उनको 3 वर्ष की जो है वो छूट दी गई है। इसी तरीके से अगर आप डिफेंस सेवा में अगर रहे हैं तो आपको 3 वर्ष की छूट दी जाएगी। इस तरीके से अलग अलग जो छूट हैं वो यहाँ पे प्रदान की जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये। अब हम क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो इन पदों के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास में जो योग्यता है, तो सबसे पहले अगर हम देखें तो जो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर हैं और जो असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर हैं उनके लिए आपको आपके पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, बीए, बीकॉम, बीएससी आपके पास में होना चाहिए। ये इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, अनिवार्य है। और उसके बाद में डिजायर क्वालिफिकेशन जो है, अगर आपने सीए कर रखा है, ठीक है, या फिर आपने सीएस कर रखा होना चाहिए, या फिर आपके पास में मास्टर ऑफ कॉमर्स की डिग्री होनी चाहिए, एमकॉम आपने कर रखी हो, ठीक है, एमकॉम आपने बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में कर रखी हो फाइनेंस के साथ में, या फिर बिजनेस स्टडीज में हो सकती हैं, या फिर बिजनेस इकोनॉमिक्स में हो सकती हैं। ये आपके पास में एमकॉम की जो डिग्री है वो साथ में होनी चाहिए। किन पदों के लिए है? असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर के लिए, ठीक है, साथ में मांगा गया है। लेकिन जो जूनियर STATISTICAL OFFICER हैं उसके लिए सबसे पहले योग्यता आपके पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, 60% मार्क्स आपके पास में होना चाहिए। और बैचलर डिग्री किस में होनी चाहिए? मैथमेटिक्स में होनी चाहिए, गणित में होनी चाहिए। या अगर गणित में नहीं है तो बैचलर डिग्री आपके पास में किसी भी सब्जेक्ट में हो सकती है, लेकिन जो ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट होता है उनमें एक सब्जेक्ट हमारा क्या होना चाहिए? सांख्यिकी होना चाहिए। Statistics अगर आपका एक सब्जेक्ट रहा है ग्रेजुएशन में, किसी भी स्ट्रीम में हो सकता है, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। स्टेटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर के लिए अगर हम देखें तो आपके पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, एक सब्जेक्ट आपका Statistics का होना चाहिए। उसके बाद में रिसर्च असिस्टेंट्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें आपके पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए और उसके साथ में मिनिमम एक साल का रिसर्च का आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। ये कुछ चुनिंदा जो पोस्ट थी उनके लिए था। बाकी जो बची हुई पोस्टें हैं उन सभी के लिए अगर आपके पास में ग्रेजुएशन की डिग्री है या अगर आप फाइनल ईयर में अपियर कर रहे हैं, अभी एग्जाम देने वाले हैं, तो भी आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी सभी जो पोस्टें हैं उन पोस्टों के लिए आपके पास में केवल ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपके पास में ग्रेजुएशन की डिग्री है तब भी आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए bachelor degree from recognised university और इक्विवेलेंट, ठीक है। आपके पास में ग्रेजुएशन की डिग्री है, ग्रेजुएट अगर आप हैं बीए, बीकॉम, बीएससी, तो आप बाकी जो बचे हुए पद हैं उनके लिए आवेदन पत्र भर सकते हैं अपना, ठीक है। बाकी की जो शर्तें हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी आप ये जो पूरा परफॉर्मा है, एडवर्टाइजमेंट जो है, नोटिस जारी किया गया है, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपका जो नोटिफिकेशन है उसके लिए आपको इस साइट पे जाना है ssc.nic.in, और यहाँ पे जाके आप जो इस इंस्टीट्यूट के जो नोटिफिकेशन है आपका 3 अप्रैल का ये जो नोटिफिकेशन है, ठीक है, 3 अप्रैल 2023 का नोटिफिकेशन है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पे लिखा होगा notice of combined graduate level exam 2023, उस नोटिस को आप डाउनलोड कर लीजिए। लगभग ये 75 पेज हैं, इसको डाउनलोड करके आप विस्तृत इसमें जो Syllabus है वो सारा कुछ इसमें दिया हुआ है उसको आप देख सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की अगर हम बात करें तो इन पदों के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो एक पद के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो उसके लिए जो आवेदन फीस है वो कितनी रहेगी, सौ रुपए रहेगी। लेकिन अगर आप एस सी एस टी वर्ग से आते हैं, पी डब्ल्यू डी वर्ग से अगर आते हैं, एक्स सर्विसमैन रहे हैं या फिर आप महिला कैंडिडेट हैं तो आपको किसी भी प्रकार की फीस देने की आवश्यकता नहीं होगी और ये फीस जो है आपको ऑनलाइन ऑनलाइन एक तरह से जमा करानी है। अगर आपने जो फॉर्म भर दिया है उसके बाद में अगर आप इसमें किसी तरीके का कोई करेक्शन करवाना चाहते हैं तो करेक्शन की जो फीस सौ रुपये है और ये करेक्शन आप सात मई और आठ मई दोनों दिन आप कर सकते हैं, ठीक है। सात मई 2023 को और आठ मई 2023 को रात को 12 बजे तक अगर आप किसी प्रकार का कोई आवेदन पत्र में करेक्शन करना चाहते हैं तो वो करेक्शन आप कर सकते हैं। एग्जाम सेंटर की अगर हम बात करें तो एग्जाम सेंटर जो है वो पूरे भारत में रहेंगे। यहाँ पे आप देख लीजिए सेंट्रल रीजन अगर है, बिहार, उत्तर प्रदेश इसको इंक्लूड किया गया है, तो यहाँ पे ये अलग अलग सेंटर है, झांसी, लखनऊ, प्रयागराज है, कानपुर, मेरठ, वाराणसी है, आगरा, ठीक है, बरेली, ये सारे आप देख सकते हैं। इन सभी सेंटर पर ये एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। ईस्टर्न रीजन की अगर हम बात करें, पोर्ट ब्लेयर आ गया इसमें, ठीक है, उड़ीसा, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, तो वहां पे ये देखिए ये सारे आप देख सकते हैं, रांची हो गया आपका, ठीक है, तो ये भुवनेश्वर हैं, कटक हैं, इन सभी स्थानों पर ये एग्जाम जो है ऑनलाइन कराया जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए और भी हैं, कर्नाटक, केरल रीजन की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये देखिए वहां पे ये अलग अलग सेंटर हैं। मध्य प्रदेश की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में भोपाल, ग्वालियर, उज्जैन, भिलाई, ठीक है, रायपुर है, देखिए ये सारे हैं, इन सभी सेंटर पर एग्जाम होगा।
नॉर्थ ईस्टर्न की अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, गुवाहाटी, डिब्रूगढ़, तेजपुर, ये बहुत सारे यहाँ पे सेंटर हैं। अगरतला हो गया आपका जो पूर्वी भारत है वहां पे। उत्तरी भारत में अगर हम देखें यहाँ पे देहरादून, ठीक है, रुड़की हो गया, दिल्ली हो गया। फिर राजस्थान में अजमेर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, सीकर, ठीक है, ये छह सेंटर राजस्थान में हैं। बाकी दिल्ली हो गया और रुड़की हो गया, देहरादून हो गया, हल्द्वानी हो गया, ठीक है, यहाँ पे ये नॉर्थर्न रीजन के सेंटर है, उत्तरी क्षेत्र के सेंटर है जहाँ पे ऑनलाइन एग्जाम जो है वो कंडक्ट कराया जाएगा। हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, ठीक है, यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पे ये सारे सेंटर हैं। उसके बाद में आप आंध्र प्रदेश, पांडुचेरी में अगर देखें तो उसके भी ये सेंटर हैं। फिर वेस्टर्न रीजन के सेंटर अगर देखना चाहो तो ये सारे जो सेंटर है वहाँ पे ये एग्जाम जो है वो कंडक्ट कराया जाएगा। और ये जो एग्जाम है दो भागों में होगा, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, टीयर वन और टीयर टू, इन दो भागों में ये एग्जाम होगा। टीयर वन जो है उसका Syllabus आपका जनरल जो रीजनिंग होती हैं वो पूछे जाएंगे, जिसके 25 क्वेश्चंस होंगे, हर एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, टोटल आपका 50 नंबर का हो गया। ये जनरल जो जीके आपका है वो 25 क्वेश्चंस होंगे, 50 नंबर के हो गए। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया, 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ये भी 50 नंबर के, और इंग्लिश के 25, टोटल आपके 200 मार्क का जो है वो क्वेश्चन पेपर होगा टीयर वन में। और वो अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो फिर उसके बाद में आपका जो टीयर टू का एग्जाम है जब भी कंडक्ट कराया जाएगा उसकी डेट बाद में घोषित की जाएगी। और अधिक जानकारी के लिए आप जो वेबसाइट है W W W S S C dot N I C dot in जो मैंने आपको पहले बताई थी, उस वेबसाइट पे जाके आप 3 अप्रैल 2023 का जो नोटिफिकेशन है, notice of combined graduate level exam 2023, उसको आप डाउनलोड करके बाकी इसमें जो आपका Syllabus है क्या रहेगा, ठीक है, वो सारा आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, ये देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आपको जो Syllabus है पूरा आपको नोटिफिकेशन जो है वो डाउनलोड कर लेना है, उसी के अंदर आपको पूरा जो Syllabus है वो मिल जाएगा।